तो बिटे हम लोग को ने capital budgeting में बेसिक कतम किया, पहला point, दूसरा point भीना IPCC कही है, और questions है हमारे एक, प्रैक्टिसमान में बड़ी सारे questions है, तो चलो जी, लिखोगे बिटे, second point, replacement decision, सर, अब ये नया चक्कर क्या है, replacement क्या है, प्रैक्टिसमेंट का ऐसा है, कि एक machine है मेरे पास, बहुत पहले खरीदा है, पास साल दस साल बहुत है, और अभी भी वो working condition में है, और मुझे मालूम है कि वो machine अभी और पास साल चल सकी, कोई machine है, बहुत पहले खरीदा था, ये time निकल चुका है, और अभी भी आज में यहां खड़ा हूं, अभी भी एक machine है, जो पास साल चल सकती है, पास साल चल सकती है, कौन सी machine है, existing, नहीं नहीं खरीदा है, पहले से existing machine या old machine बहुत सकती है, एक machine पहले से, पर यार वो जो technology जो machine है, वो उतनी मज़ा नहीं आ रहा, technology बुदानी है, उससे अगर हम आगे पास साल तक चलाएं, ऐसा नहीं है कि रिपेर हो चुका मतलब खतम हो चुकी है machine, machine चल सकती है, रनिंग कंडिशन में है, अगर उसको मैं ऐसी पास साल चलाऊं, तो CF-80 आएगा, अनुमान है, कि हर साल हम 35,000 परेनों कमाएगे, ठीक है, सर, existing machine की आज book value कितनी है, आज की book value है, उसकी 50,000 और हम 35,000 कमाएगे, अगर हम old machine को ही चलाएं, कितने साल तक कमाएगे, पास साल तक, और ऐसा है कि पास साल बाद वो machine हम को मानुम है कि कम से कम, 4000 रुपए की तो भीग जाएगे, अज से पास साल बाद 4000, पुरी की पुरी मे में बात कर रहा हूँ, एक adjusting machine है, बहुत पहले खरीदा था, आज उसकी book value कितनी है, 50,000, अगर उसी से हम काम करें, तो हलकि वो old technology की है, पर उसी से काम करें, तो 35,000 कमाएगे, पास साल बाद उसे बेचोगे, तो 4000 मिलेगा, अब क्या हुआ हुआ, मार्केट में हमने पता technology आ गई है, जो हम काम कर रहा है, new technology, एक नई machine है, new machine, और करीब करीब वो 125,000 की पड़ेगी है, अगर हम old machine को replace कर दें, और new machine खरीदें, और उससे काम चलाएं, तो हमें अंदाजा है, कि हम CFAT कमाएगे, हर साल 60,000 लुप, और पास साल तक ही ये machine चलाना, और पास साल बेचेंग, बाद बेचेंगे, तो 10,000 की machine बेचेंगे, कौन जी machine, new machine, अब सुना दें, यार नई machine खरीदे की नई खरीदे है, old machine तो है, पहने से काम वैसे भी चल रहा है, पर नई machine खरीदे से कमाओगी भी तो जादा, भाई, क हम कमाएंगे 60,000, तो एक्स्ट्रा कितना कमाएंगे, एक्स्ट्रा कमाएंगे हम 25,000 पर हर साल का 25,000 एक्स्ट्रा आएगा, और सुनो, अगर हम old machine ही चलाते तो 4,000 में बिकती, पर नई machine चलाएंगे तो 10,000 में बिकेंगी, तो एक्स्ट्रा हम को ये भी तो मिलेगा, यस, incremental terminal value, एक्स्ट्रा को मैं क्या नाम दोंगा, incremental, अच्छा, तो बिट्टे, फायदे गिना रहा हूं, फायदे ये गिना रहा हूं कि new machine खरीबने से फायदे है, हर साल incremental CFET 25,000 और लास्ट में incremental term value 6,000, पर ये एक्स्ट्रा कमाने के लिए लगाना भी तो पड़ेगा, और आज कितन लगाना पड़ेगा, एक्पचिस, हाँ सर, एक्पचिस का खर्चा लेकिन, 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 सुनो, बही, ओल्ड मशीन को रखके क्या करोगे, तो ओल्ड मशीन को आज ही बेच देंगे, मालो, ओल्ड मशीन आज भिक जाएगी, 70,000 रुपै की, capital gain tax आएगा, वो बाद में एक्स्ट्रा कितना लगेगा, जड़ा देख, एक्पचिस, माइनस, 70,000, capital gain tax इग्नोर करो, एक्स्ट्रा लगेगा, 55,000, पूरा पूरा डिसीजन, इंक्रीमेंटल बेसिस, पे हम लगों को देना, इंक्रीमेंटल बेसिस, इंक्रीमेंटल बेसिस का मतलब क्या हो गया, इंक् इंक्रीमेंटल कैस आउटफ्लो, ठीक, 55,000, एक्स्ट्रा कितना आएगा, इसको बलेगी, इंक्रीमेंटल कैस इंफ्लो, और पाच साल बात आएगा, इसको बोलेगी है, इंक्रीमेंटल बेसिस, ठीक है, डीसीजन देना, एंपीवी पॉजिटिव आना चाहिए, और format हुई रहेगा जो हम बना रहा थे, year present value, amount present value, सबसे पहले लिखोगे, cash outflow की जगह, incremental cash outflow, cost of new machine, minus sell of old machine, net of tax के लिख लिए, यह नहीं है, sell of old machine, जो difference आएगा, वो क्या हैगा, incremental cash outflow, फिर क्या आएगा, incremental CFAT कैसे आएगा, CFAT of new machine, minus CFAT of old machine, हर साल आएगा यह, PV, AF, और incremental terminal value आएगा, यह कैसे आएगा, terminal value of new machine, minus terminal value of old machine, चलो जी, इसको एक बार लिख लेते, फिर format भी बना लेते, particular और फिर हम लोग काम करें, ença o कह तक्यों sa o क्यापक, Guevpe, करें, क्याम करें से ना लेते, फ awareness दिए, we allやपक, बना लेते, और वेते, ok, है इसन वर्किंग कंडिशन ऐसा नहीं है कि मशीन खराब हो चुकी वर्किंग कंडिशन बहुत नुट नीव मशीन विजब टेकनलोजी इस अवैलेब नार्किंग and we have to decide what can you decide whether old machine should be replaced or not and such decision is taken on the basis of incremental cash flows cash outflow इसके लिए format बना लेते हैं क्या है पॉर्वेट रहता ना था हम लोगों को जड़ा रिक्कत नहीं थी कि इस्टेट में साइ इस्टेट में साइ कि इस्टेट क्रूशन इस्टेट क्कॉर्ण आए पुर्ण पहले कोलम रहेगा यहां सबसे पहले जो लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा केस आउफ्फलो की जाएगा क्या लिखूंगा पेट्टे में इनक्रेमेंटल केस आउफ्फलो में सबसे पहले जाएगा कॉष और जाएगा ने इएछ है इस में से मांच क्या करोगी वह ऑफ ऑफ ओज़िए नेtam capital gain tax अगर गोष टैक्स का rate weight होगा तो फिर देख लेंगे यहाद रख न यह मानस होचा है तो यहाँ जवाएंगा इसका नाम किया रहेगा पी वी सी ओकी इंक्रेमेंटल है नुट इसको एबर एक्स्ट्रा कितना लग रहा है एक्स्ट्रा सर वैसे सेल उफ ओल्ड मसिन को तो कैश इंफो में ही लिख सकते पर मैं इंक्रेमेंटल निका इंक्रेमेंटल की कोशिश कर सेल इंथी इंक्रेमेंटल कैश इंफोस इंक्रेमेंटल कैश इंफोस इंक्रेमेंटल कैश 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 इंक कि लाइब कितने भी साल होता है यहां से सेंपल विशिस पर वाइन तो फाइब लिग दिया यहां कोई फैक्टर जाएगा यहां सीफटी जाएगा इंप्रिमेंटर सीफटी का मतलब सीफटी और नियू मशीन माइनस सीफटी एक्स्ट्रा टिप और यहां जाएगा इंप्रिमेंटर सीफटी अगर पास साल तक रखे तो एक्स्ट्रा हमको कितना होता है बस कुछ है ही नहीं सिंपल यह अगया पीवी सी आई टेटिस पी एन पीवी एजाएगा दी माइनस ए और एन पीवी पॉजिटीव है तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे नेगेटिव है तो बात खतम और मुझसे एक्जाम्पल की उम्मीद मत करना मैं इसमें एक्जाम्पल ही करवा रहा हूं इसमें मैं ड बहुत ज्यादा टाइम पर्स करने का टाइम आपके पास है नहीं है और उत्तना मुझस की कॉंसेप्ट नहीं है तो चलो जी कोश्चन ही उठाते है इसी को आप एक्जाम्पल समसकते हैं सिंपल सा कोश्चन उठाता हूं ज्यादा मुश्किल है हाँ मिल नहीं है कोश्चन नम्बर 23 पेज नम्बर 9 पढ़ा है निखा हूँ है एं अग्जिस्टिंग मशीन इन बी लिम्टेट चैन बी सोल टोड़ आज हम बेज सक्टे हमारे पास पहले से नहीं है आज बेज सकते हैं मतलब यहां आएगा कितने में बेज तो एक लाग रुप है तो CFET for balanced life अभी भी उसके लाइफ ओल्ड मशीन की चार साल लाइफ बची हुई है 30,000 रुपए पर एनम का कमाते है उससे और चार साल के एनम में हम उसे 20,000 रुपए में बेज देते हैं तो cost of new machine 1,50,000 sell of old machine एक लाग कोई tax credit है नहीं तो यह जाएगा incremental अगर हम नहीं machine खरीतते तो CFET 46,000 तो extra कितना आ रहा जरा देखो 30,000 आ रहा था old machine से new machine से आ रहा 46,000 तो extra कितना आ रहा है 16,000 और new machine at the end of useful life 25,000 में बिग जाएगी तो इस पे भी extra आ रहा आप पाचे चाल इनकी में डिसकाउंटिंग रेट है रेप्लेस करना चुए कि नहीं करना चुए इसलिए मैंने कहा कि इसी को आप एक्जाम्पल समझे लेना इतना simple कोश्च आप स्टार्ट कर दो मैं पीछे पीछे आ रहा हूं मैं देखना चाहता हूं विट्टी कि आप पहले करती हूं या मैं पहले करती हूं आप मसे आगे निकल सकती हूं इस कोश्च नहीं ते स्टस्東 नैपर्ट पयर्णी कर, आप मैं देखोड़ कि आप दो यह प्रेजंट वैरेफियर केतना बचन लेना है ची दस बचन अमाउंट अच्छाइब सबसे बहले लिख लेते हैं इंक्रेमेंटल कैस अच्छाइब कैस अप्रेमेंटल कैस्ट इंक्रेमेंटल कैस्ट f इंक्रेम इंक्रेमेंटल की टैस्ट ने मश्यन जीयरपिरेट में 1, 150,000, 130,000, minus क्या जाएगा, sell of holdings, 0, capital gain tax का rate नहीं दिया, नहीं तो हम सोचते capital gain होगा, आज कितने कभी केगा, old machine, 1,000,000, तो यह आगया, 50,000, this is total of 8,000, फिर क्या आएगा, environmental cash in force, incremental CFAT, और incremental CFAT कैसे निकलेगा, CFAT of new machine, minus CFAT of old machine, ठीक है, 23,000, new machine का CFAT कितना, 46,000, old machine का कितना, 30,000, so हर सल एक्ष्टा कितना हरा है, 16,000, कितने सल तक, 1, 2, 4, back to the clip, 1, divided 1.14, एक, दो ती, चाट, यह अगया, 3.1699, ले थी, इसके लावा हमको देखना है, incremental, new machine को 4 साल बाद बेच चूगे, तो 25,000 के बेचेगी, अगर old machine ही चलाते और 4 साल बाद बेचते, तो 5000 के बेचते, पूरती अर में, एक्ट्रा बीसे अर में मिले, एक, दो, तीन, चाट, 0.6830, तो यह आगया, 1366, 0. So, 1366, 0. So, 1366, 0, plus 507, 18. So, 643, 78. We have a total of B, and TBHR, 14378. And TBHR, 14378. बताई, क्या, रिप्लेस कर दिना चाहिए? Yes, positive machine. एक्जिस्टिंग मशीन. Should be. Replace, क्यों? Due to. Positive. So, यह question था, question number 23. और कोई question है, क्या? Yes. आजाए, question number 4, page number 2. यह भी अच्छा question. Question number 4, page number 2. So, जो बुक है ना आपके पास, question number 5 और 6 नहीं है, अच्छान में. वह numbering में अगर बढ़ा है, question number 5 और 6 नहीं है. ठीक है जी? So, question number 4 पे जाए. सारीक है, answer 4 आम और 6 और 9 1 और 6 ज के जाए, जाए के हैंधे हैं, झाए kayak 14 और 9 1 आए में-ब़त का और 1 बा में. क्या सारीक है, क्या स्थावान में ठात्सितों बढ़तpos जारीक है. question no.4 page no.2 देखते हैं क्या लिखा हुआ है लिखा है are limited would like to replace replace करना है बचने old relatively inefficient machine that was purchased 4 years ago at a cost of rupees 1 lakh कोई old machine है जिसको हमने आज से चार साल पहले खरीदा था एक लग चार साल पहले the machine had original expected life था 10 साल तो चार साल भी चुके है तो अभी भी कितना साल बाकी होगा कितना year six years बाकी है अभी भी चार साल निकल चुके है ठीक और जीरो एस्टीमिटेट सेल्वेज वैल्यू था तो यार अगर SLM method है depreciation तो 10,000, 10,000, 10,000 depreciation लगा कितना होगा 40,000 अभी बुक वैल्यू कितना भचा होगा 60,000 और कितने साल तक चल सकती है 6 साल तक वैसे सब बताया कोशन हम क्यों महनत कर रहा है the machine had original expected life 10 years zero estimated service value at the end of that period it is being depreciated on SLM ठीक and now has a book value 60,000 बाई अमने नेकाल लिया old machine के information हुई कापी कुछ the division manager reports that new machine can be bought out and installed new machine खरिदना तो आप 130,000 की खरी सकते हो आज और इसकी भी life 6 साल है और सुनो एक किसी की भी life दिया ना तो हमको वही तक calculate करना मालो old machine का life दे दिया कि बच्चा हुआ 6 साल है तो new machine का नहीं भी बोलता तो भी मैं 6 साल ही आज्यूम कर लेती ठीक है जी तो division manager को ऐसा लग रहा कि नहीं machine खरीदोगो तो एक लाग 30,000 की पड़ेगी और life है 6 साल इसकी वजह से expand हो जाएगा sales है virtually sales एक लाग से एक लाग 20,000 मतलब पहले old machine से sales होता रहा होगा हर साल एक लाग अब होगा एक लाग 20,000 मेरा फाइदा है हर साल का कितने का फाइदा है 20,000 और सुनो इसके लबा operating expenses भी कम हो जाएगा पहले old machine से 70,000 का था operating expenses operating cost अब 50,000 ही लगीगा 20,000 का ये भी फाइदा तो total मिलाकर 20,000 उपर फाइदा 20,000 नीचे फाइदा 40,000 रुपय का फाइदा देख रहा है the new machine misprint है काफी कुछ इसमें the new machine has estimated economic life 6 years after which it will fetch rupees 10,000 as salvage, salvage value दिया है सिर्फ किसका दिया है new machine old machine का salvage है ही नहीं old machine current market value अगर अभी आप old machine बेचोगी तो 10,000 की बेचोगी तो tax rate है 50% cost of capital है 12% advise the manager know whether to replace the old machine or not statement statement sorry and push इस वर काम ज्यादा है ना हलकी में मत लेना आप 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 इस कितने परशन के सबसीख करना भाई आप और काम आप सबसे परिए इन इत्री मेंटल कैश अप्राइब कोश्ट अप्नियु मशीन कब खरीद होगे आच चेक करो नहीं मशीन का कोश्ट कितना देख रहा है वाल थर्टी थाउजिंट सर्श इसके लिए अब वरकिंग नोट बनाना पड़ेगा क्योंकि हमको चेक करना पड़ेगा क्यापिटल गेंट टैक्स लग भी रहा है कि यह बताओ आज ओल्ड मशीन बेचोंगे तो कितने की बिखेगी सर्करेंट मार्केट वेल्यू दिया है क्या यस ओल्ड मशीन लास्ट में सेकेंड लास्ट लाइन दी ओल्ड मशीन करेंट मार्केट वेल्यू तो आज बीचोंगे तो दस राकी बिखेगी दस जर मानेस कीड़ल मैंने कितने में बेच रहे हो आज बुक वैल्यू कितिना है वेल्यू निकाला नहीं दिया रहे गा आज आजका बुक वैल्यू और आज का बुक वैल्यू और आज साथ यह तो लॉस होने वाला है यह तो यह tax saving कर दे जाएगा माइनस माइनस प्रस हो जाएगा टेक्स करेंट ही 40 परशन 50 परशन 25 परशन तो 10 जार यह मिलेग और 25 जार tax saving हो जाएगा तो total कितना जाएगा 35,000 net of tax sell constitution यह तो हमारा पहले की रहा हुँआ है 0 1 माइनस कर सेन हटा लेका 35,000 35,000 incremental cash outflow कितना यह तो यह तो यह तोटल अफ यह तोटल अफ टीजन दूसरा क्या नेगा इंक्रेमेंटर कैश इंटोस और उसमें आये था इंक्रेमेंटर इसके लिए हमको बनाना परेगी वार की नॉट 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 इस बार क्योंकि पिछले कोश्टन में न दिया हो इस बार आपको निकालना पड़ेगा भई इनुट इमेंटर इस बताओ भई किस किस चीज का फायता है सर शेल्स बढ़ रहा है बीस हजार रुपस यस इस बिधार इस बिधार रुट नॉट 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 इस बार इस बिधार इसब्र आपक उयर्च नॉट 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 डिक्रीज इन ऑपरेटिंग कोश्ट 20,000 का ये भी फायत है तो कितना आ गया है चारीज जार का फायत है इसमें से कहीं भी अभी डेप्रेशिशन का कोई अजिस्टमें नहीं है तो इसलिए मैं इसको नाम दुमार क्या है यृओएऑज इसमें से मैनस गरिया अप्रेशिशन नहीं इक्रीमेंटल अ क्या depreciation of new machine minus depreciation of old machine, new machine का depreciation, new machine कितने में खरीदेगो, एक लाग 30,000 मैंने 30,000 मैंनस उसका सेल्वेस वेड़ेट बाइ कितना साल चलेगा 6, new machine का depreciation minus, old machine का depreciation कितना, सर्फ एक लाग divided by 10 नहीं बिटेड नहीं, आज book value कितनी है, 60,000 और आज life कितनी है, आज से count करना कर देगी, पिछला क्या हुए उसको भूल जाओ, 60,000 divided by 6, अब निकल लो कितना depreciation, एक लाग 20,000 divided by 6, 10,000 अब यहाँ आजिया, प्रोफिट बिफोर टेक्स, 30,000 तो टेक्स का रेट 15 बिटेट 15,000, CABT हुआ हमारा 1, टेक्स हुआ 2, तो सीदा सीदा आगेना, इंक्रिमेंटल C F A T, 40,000 minus 25,000, को यह आगे 25,000, कितने यह तक 1 to 5, नहीं 1 to 5 नहीं 1 to 6, और एक चिरी बच्छी है, वो बच्छा है, इंक्रिमेंटल टर्मिनल, निकालने की जरुवर पड़ेगी, क्या, ओल्ड मशिन कितने की बिटेगी 10,000, कोई capital gain tax आएगा क्या, सब्च्छे सा life है तो book value भी उतना ही बचेगा, 10,000, कोई capital gain नहीं तो tax भी नहीं है, बिल्कुस सरी, आप चाहो तो calculate कर लेने, 10,000-0, क्योंकि ओल्ड मशिन तो 0 कि भी केगी, यह 10,000 आएगा और factor कोई तो 6 तो, 1 दिवादेगा 1.12, एक दो तीं चार्पाच, 0.5066, तर दचि शजर एंक बग्चि शजर 102785 तर शजर 205766 याँ विव तर दच शजर एंक बग्ति सजर एंक 5066 6डिया एंक 5066 this is total of 3 plus 1027851 तो यह आगे 107851 तो अब NPV निकाल सेट है B-0 आगे 107851 तो अब NPV क्या पॉसिटिव है यस अगर NPV पॉसिटिव है तो क्या मशीन को रिप्लेस कर दिना चाहिए यस तो आंसर लिख सकते हैं क्या है आंसर since NPV is पॉसिटिव हैंस अब ले रहा हैं अभी वह आसा नहीं रिप्लेश्मेंट खतम होगे इसके बड़े सारे कोश्च्टिव हैं अगली क्लास में वह करते हैं हां पैटी रिप्लेश्मेंट में अब ले रहा हैं कोश्च्ट नमबर 9 पेज नमबर 3 रिप्लेश्मेंट चल रहा है हमारा और आज भी आज की क्लास में वही चलेगा रिप्लेश्मेंट डिसीजन तो replace decision में हम पहले आज की class में हम सबसे पहले कर रहा है question no.9 page no.3 अच्छा question है basic concept है समझने के तरे ठीक है तेक है अब product is currently being manufactured on a machine that is fully depreciated for tax purpose underline करोगे है एक ऐसी machine है हमारे पास existing machine जो पूरी तरह से depreciate हो चुकी है इसका मतलब tax के हिसाब से अभी तक पूरा depreciation लग चुका है उसकी आज book value zero है ऐसी machinery पे हम manufacturing कर रहे है आप बोल रहे हैं कि machine पूरी तरह से depreciate हो चुकी है मतलब book value zero है पर आपके question में तो book value दिया है पिट्टे एक बात मुझे बता है क्या कभी आपने accounting standard 22 पढ़ा है defer tax चलो कोई बात नहीं पढ़ा है office office में तो एक बात देखा होगा आपने की depreciation का method पर depreciation का rate company act में अलग दे रखा है company act के इसाब से books के इसाब से schedule 2 हम लगाते है schedule 3 में balance sheet है schedule 2 में chart दे रखा जिसमें rate लिखे होगा company act के इसाब से और income tax के इसाब से section 32 में depreciation के rate लिखे हो है हम कौन सा लगाते है books में sir books में तो अगर हमारी company तो हम company act फालो करते है और एक reconciliation statement बना देते है exactly क्या ऐसा हो सकता है कि rate अलग अलग हो हो सकता नहीं sir होता ही क्या ऐसा हो सकता है कि income tax के हिसाब से machinery की book value zero हो गई हो आज पर company act के हिसाब से books के हिसाब से अभी भी book value बच्चियो हो सकता है तो वह ही बता रहा है कि tax के purpose से book value zero हो गई है लेकिन हमारे book value books के हिसाब से company act के हिसाब से अभी भी है और कितना है 10,000 ठीक है sir the cost of the product are as follows चुंकि उपर जो है वो old machine के विसे में information है तो यह cost per unit भी old machine का ही होका अगर हम old machine से काम करते हैं पुरानी existing machine से काम करते हैं तो एक unit बनाने में labor, indirect labor, variable over rate, fixed over rate दस रुपए का खर्च आएगा एक unit बनाने में आए दस रुपए लगेगा इन पास्ट यूर्स, 10,000 units were produced and sold for Rs.18 परशे अठान रुपए में वेशते थे दस रुपए में वेशते थे दस रुपए यूनिट से बनाते थे 10,000 दे नीव मशीन उट कोश्ट 75,000 नया मशीन जो है नहीं मशीन अगर हम खरीदेंगे तो 75,000 का आएगा और अगर नई मशीन खरीदे और उससे काम करेंगे तो 8 रुपए 25 पैसे कोश्ट आएगा पर यूनिट सर इसका मतलब सीधी सीधी बात यह है कि नई मशीन खरीदेंगे 75,000 की बिलबल से हैं और न्यू मशीन से अगर हम काम करें तो एक उनिट पर 10 रुपए था पहले अब 8 रुपए 25 पैसे मतलब 1.75 सेविंग हो चाहिए ठीक है फिक्स ओरहेड और एक्सलिजिव अब डेप्रेशिशन भाले फिक्स ओरहेड में डेप्रेशिशन नहीं है वैसे भी हम उसको अलग से लेते अब ध्यान से पर ना दी ओल्ड मशीन कुट बी सोल्ड ऑन दी ओपन मार्केट नाउ फार रुपीस 5000 पुरानी मशीन आज बेच चोगे नहीं खरीदोगे तो पुरानी को क्या करोगे तो बले आज बेच देंगे कितने में बेच देंगे 5000 10 year from now इस एक्सपेक्टेट तो हव असालविस वैल्यू 1000 यह कबकि कौनसी मशीन की बात है ओल्ड मशीन ओल्ड मशीन आज बेच चोगे तो 5000 की पर उसको हम 10 साल चलाएंगे और 10 साल बाद बेचेंगे तो 1000 की यह दिखा होगा ठीक As regard to the new machine, life at 10 years and expected salavage value दे रखा 10,000 कोई दिखते है, salavage value 10 तो current corporate income tax है 0.40 मता 40% capital gain tax है 25% for tax purpose, underline करोगे अभी यह भी काम की चाहिए for tax purposes the entire cost may be depreciated in 10 years, underline करो entire cost पुरी cost को depreciate करना, cost Sir इसका मतलब अगर new machine 75,000 की है तो पूरा 75,000 depreciate हो जाना चाहिए इसका मतलब यह हुआ कि depreciation निकालते समय salavage value minus नहीं करेंगे अगर मैं 75,000 minus 10,000 कर दूँ तो इसका मतलब है कि depreciate हो पाएगा सिर्प और सिर्प 65,000 समझ रहे हो ना आप में क्या कहना चाहिए जबकि उसने बोला कि entire cost को depreciate करना मतलब पूरा 75,000 divided by 10 7,000 पाएगा हर साल का तब पूरा की पूरा 75,000 depreciate हो जाएगा सिर्प इस लाइन की वजह से मैं salveist value minus नहीं करूँगा depreciation निकालते समय the appropriate after tax time discounting rate दे रखा है 0.10 मतलब 10% और future demand वही रहेगी 10,000 units बताइए equipment acquire करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए चलो जी तो table वही बना रहा है question number 9 चल रहा है statement showing calculation of n एक जाएगा year present value factor कितना पर्शन लेना 10% amount present value अब सबसे पहले हम लिखेंगे क्या नाम लिखेंगे भई incremental basis with incremental cash outflows और यहां आएगा cost of news आज खरीड होगे मुत्लब 0 1 75,000 75,000 75,000 ठीक है सर अब क्या करोगे अब बेचोगे अब बेचोगे sell of old net of tax ठीक है बताओ बेटे आज old machine कितने का बेचोगे sell constitution सर करेंट market price दे रखा है 5,000 minus क्या book wealth अब समस्या यह है कि book value कितना लिखे tax के हिसाब से book value 0 है लिकिन company act के हिसाब से book value 10,000 ingredient your tax के हिसाब से लिखना चाहिए șIE Brussels अब खुष तो बात समझ में आएगी हम यह काम क्यों कर रहा है ताकि इसमें से हमें capital gain tax minus करना है book value नहीं है capital gain tax की में बात करना हूँ सीधा सीधा लिख रहा है मैंनस क्या minus हो जाएगा capital gain tax तो बस मैं वही कह रहा हूँ बेचोगे कितने नहीं 5000 नहीं minus book value कितना लिखों सब टेक्स के इसाब से काम हो रहा है tax के साब से book value होगा हाँ इसमें से book value tax के साब से कितना है पुरी तरह से टेक्स कुट है और capital gain tax इस बार अलग दे रखा है अच्छे से देखना capital gain tax पच्छीजबर 25 पर चेक कर लो कितना है 5000 into 25 पर tax लग गया है 1250 तो जी कितना है 375 0 old machine को बेचने से कितना है बिक्येगी 5000 कि लेकिन हमको tax देना पड़े जाएगा 1250 कब आज 11375 0 375 तो यह आगा है 7125 इसके बाद यहां आएगा incremental cash इस incremental cash in flow में सबसे पहला काम आएगा incremental CFAT इस निकालना पड़े का बिल को सहीं working out no.2 increment CFAT निकालना पड़े का बिल को सहीं working out no.2 increase in cells check कर बिल कर बिल किस बार increase in cells सर नहीं बढ़ रहा है तो फिर decrease in operating cost बस यही फाइदा है हमारा okay कोई भी कर दो decrease in operating expense पहले एक यूनिट पर कितना लगता था दस अब कितना लग रहा आठ रुपय पर चीज पैसे और कितना यूनिट से टैन थाजी नट तो 10 माइनस 8.25 यूनिटी प्रस तो सत्रा हजयार पास यह क्या आगे होगा इसको हम नाम दे लेते हैं इनक्रिमेंटल सी एफ बीटी इसमें से अब क्या माइनस कितना इनक्रिमेंटल डप्तिशिशन और यह कैसे निकाला जाता है यह निकाला जाता है निक माइनस माइनस डेप्तिशिशन यह लिखना नहीं है तो मैं लिख रहा हुआ कर माँ सर्क ओल्ड ममशीन का टेप्तिशिशन ऐगए गैए डिवाइटल बाई से अग्र्वाल यह त्क्यों नहीं करहां बस कसम खाल्य हनु गण्नेस की इंटायर को को depreciate करना इसलिए यहां divided by क्या हो जाएगा और सिर्फ old machine का depreciation क्या income tax की सबसे पूरी तरह से depreciate हो चुकिए हाँ तो हमें तो income tax का देखना ना भाई जीरो अच्छा सर आगे भी तो अब जब book value भी जीरो हो गई तो आगे तो जीरो ही लगी का 75,000 divided by 10 यहां कितना आएगा 75,000 अब जुआएगा इसका नाम रहेगा इसका नाम क्या रहेगा इसका नाम क्या रहेगा इनक्रिमेंटल PBT 75,000 minus 75,000 तो यहां कितना 10 बार अब लग जाएगा tax और सुनो इस बार corporate in normal income tax कितना 40 परशन को 40 बाशन लग जाएगा 4,000 इंक्रिमेंटल CFPT इस अटरा जाएगा चार्शन यह 4,000 तो यह आगया इंक्रिमेंटल CFPT 13,500 कितने सल लाइफ है दस सल 13,500 factor देखले दिए 1 दिवाइए 1.1 जीए एक दो तीम चार पाची साह आट्मों तस 6.1446 13,572 6.1446 तो यह आगे 829 अब क्या बच्छा अब बच्छा भई लास्ट incremental value क्यो ना इसके लिए भी working note number 3 बना लिया जाए कौनसे साल में 10.13 तो लिखो के working note number 3 इंक्रिमेंट टार्म तो सबसे पहले यार आप तो दूनों मशिन का देखना पड़े जाना तभी तो अगर आज से दस साल बाद बेचे तो कितने की बिकेटी सेल्स सर ये दस जार की दिकेटी सेल्स और सर ओल्ड मशिन को आज बेचते तो पाच जार की लेकिन आज से दस साल बाद बेचोगे तो एक हजार की चेक करो बुक में कहिना पहीं दिखा एक हजार की माईनस क्या करो 한enth है καपितल प्रिश्थ करना पूरी कोउष्ट को हचित करना पूर्फय इसकी बात करना, एक हजार में बेचा इसकी बुक वैली तो पहला से 0 है, इन्टू पच्छीस परशन, अगर हम ओल्ड मशीन को चलाते और दस साल बात बेचते तो एक हजार की बिक्ती बुक वैली तो जीरो है, तो यहां कितना जाएगा, तो दस हजार माइनस 2500, तो यह आग कितना प्रशन, जाएगा, तो यहां जाएगा, 6, 7, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 10, 0.3855, 0.3855, 0.3855, 0.6757, here I get 2602, I mean, 82952, plus 2602, there I get 8555555, 4, so A, A, B, then NP, V minus A, 85554, 8555, 13500 into 6.1446, 6, okay, minus 71250, so, this answer is NPV14305. Since NPV is positive, hence, old machine should be replaced. तो ये कोश्चन था, कोश्चन नमबर 9, अब भी तो और मजवाएगा, और ये कोश्चन करने जा रहे हैं, कोश्चन नमबर 10, उसी के बाद वाला, पेज नमबर 3, ये तो और भी अच्छा कोश्चन है, कोश्चन नमबर 10, पेज नमबर 3, अच्छ, पढ़ने स्टार्ट कर दो, कोश्चन नमबर 10, अच्छ, पढ़ने स्टार्ट कर दो, कोश्चन नमबर 10, स्टार्ट कर दो, कोश्चन नमबर 10, पेज़ने स्टार्ट कर दो, कोश्चन नमबर 10, देखे हैं, एका ETS Limited, ONS, WHAT WAS ONCE AN UP MARKET MACHINE, IT HAS ANOTHER 2 YEARS OF ECONOMIC LIFE, वह एक MACHINE है, अच्छ, हज, सुनना ध्यान से, यह आज है, पास साल पहले खरीद था, अभी उसकी LIFE 2 साल है, अभी भी 2 साल तक चला सकते हैं, ठीक है, पास साल पहले साड़े चार लाक रुपए की खरीज़ा था, यह हमारे लिए वैल्यू किसी का में करें, अगर आप, ओल्ड मशीन को आज भी चूग है, तो कितने की लिखेगी, असी आज रुपार में भी चाहेगी, अभी यह बदला आज है रिप्लेस कर दो, भाई देज बदेए तो, बढ़्यू की, अब्दा वैल्यू आज रुप्लेस कर दो, अज रिप्लेस कर दो, अगर र तो जीरो दे रहाफ्टर लेकिन अगर एक साल बाद रिप्लेस करोगे तो पैसा नहीं मिलेगा, तो पैसा नहीं मिलेगा, ओल्ड मशीन की बात है, आज ये बेज तो असी मिलेगा, पर अगर आज रिप्लेस नहीं करोगे, एक साल रुक के रिप्लेस करोगे, तो जीरो मिलेग और दो साल बाद तो अगर दो साल बाद भी जीरो बिलेगा ये बता रहा है, ठीक है, आगे लिखा है, next year the machine would need an overhaul that would cost 90,000, ये लो, अगले साल खर्चा भी है, sir, किस से इज का खर्चा, overhauling expenses, next year, current year, next year, next year के यहां, यहां तो आप सूच के देखना है, यह बड़े important बात, अगर आप old machine रखते हो, old machine रख लो, अगर रखते हो, तो सुनो बिटे, आगे जाके old machine बिकेगी नहीं, पहली बात तो समझ दो, दूसरा, अगले साल खर्चा भी, overhauling expenses को, कितनी सल लाइब बाकी है, दो साल, तो बता, overhauling को मतलब repair का खर्चा, तो repair का खर्चा कब है, इस साल अब भी तो नहीं, next year है बोल रहा, तो क्या यहाँ है, अगर यहाँ है, तो कितनी बेवकुपी वाली बात है, दोई साल बच्ची हुई है, दो साल बाद अगर repair कीजिए, और machine आपकी खराब होगए, क्योंकि zero की बेखेगी, तो सर, repair का खर्चा कहा है, repair का खर्चा यहाँ होगा, next year का मतलब यहाँ, और फिर इसको हम चला सकते हैं और एक साल, अगर मुझे सुनना ध्यान से, मैं बता रहा हूँ, question क्या है, अब यह आगे पढ़ा नहीं है, आगे यह बुलेगा, आज replace करें, कि एक साल बाद replace करें, कि दो साल बाद replace करें, अब मैं मेरी बात सुनना ठीक से, सर आज ही बेच दो, खतम करोगा, टेंशन खतम, आज बेच होगे तो 80 जर आएगा, ठीक है, उसके अलावा और वालिंग का expenses लगेगा कि नहीं, नहीं लगेगा मात करें, लेकिन मैं एक साल बाद बेच होगा, मैं यहाँ खड़ाओ करें, एक साल बात, सोच के अलावा, यहाँ, मैं यहाँ बेच आएगा, तो सोच ना अराम से, क्या मेरी पुरानी में से, कितने रुपे की बिकेगी, कुछ नहीं बिकेगी, ओर्रॉलिंग expenses आएगा की नहीं आएगा, सर बोला तो है आएगा, बैटे, क्यों करेंगे हम ओर्रॉलि में लगने वाला है, लेकिन अगर मैं फर्स्ट इयर में ही रिप्लेस करना चाहता हूँ, तो मैं रिपेयर क्यों करना है, जब मुझे बेच नहीं है उसको, तो बेखुफ ही है, रिपेयर करवाँगा, पैसा खर्चा करूँगा, और फिर जीरो का बेच हूँगा, तो सर ओर आएगा, जब मुझे ये डिसाइट करना है, कि मुझे दो साल बाद रिप्लेस करना है, यहाँ, तब मेरा ओर्रॉलिंग का खर्चा आएगा, और कौन से लगेगा कब, फर्स्ट इयर में, लगाँगा, रिपेयर करना हूँगा, और एक साल चलाँगा, उसके बाद करता हू तो ओर्रॉलिंग का एक्सपेंस आएगा, कि नहीं आएगा, रिपेयर का खर्चा नहीं आएगा, एक साल बाद रिप्लेस करूँगा, तो रिपेयर का खर्चा आएगा, नहीं आएगा, लेकिन अगर मेरा ये डिसाइट किया है, मैंने कि दो साल बाद रिप्लेस करूँगा तो overhauling का expenses आएगा कब आएगा? First year के end में मतलब मुझे decision ये लेना कि आज replace करें कि एक साल बात करें कि दो साल बात करें आज replace करें रिपेर नहीं एक साल बात रिपेर नहीं दो साल बात अगर रिपेर करना है तो रिपेर करके चलाएंगे अगर फिर दो साल बात replace करें खिक है? यसे मैं आप से और बात करें तो next year the machine would need an overhaul that would cost 90,000 ठीक है भी 90,000 का करचा वैसे भी overhaul A new model has hit the market एक नया model है price कितना? 4 लक life कितना? 10 साल अगर मैं आज ही नहीं मशीन खरीद लेता हूं तो 10 साल चलेगी अगर एक साल बात खरीइद आओ एक साल बात एक साल तक चलाता हूं तो नहीं मशीन चलेगी, यहां से 10 साल और सर 2 साल बात replace करोगे तो नहीं मशीन यहा खरीद होगे और यहां से 10 साल चलेगे टेक है? वो Consider कितने रुपए की आ रही नहीं मशिन चाह लाग के for that a special overhaul would have to be carried out at rupees 1 lakh after 5 years and 2 lakh at sir ये बात किसकी है एक लाग रुपए का और और है खर्चा हाँ लेकिन आप ये कौन सी मशिन पे है न्यू मशिन पे बोले अगर आप नहीं मशिन खरीते हो तो ऐसा नहीं कि आप बच जाओ कि बोले खर्चा आएगा रिपेर का कब कब आएगा बोले एक तो आएगा after 5 years पास साल बात और एक दो लाग का खर्चा आएगा आट साल बात इसका मतला अगर मैं यहाँ नई मशिन खरीते हूँ तो रिपेर का खर्चा आएगा आज से 5 साल बात और 8 साल बात लेकिन यहाँ खरीता हूँ तो रिपेर का खर्चा मैं आज से खरीते हूँ तो 6 साल बाद और 9 साल बाद मतलब जिस दिन मशीन खरीद रहा हो वहां से 5 साल और वहां से 8 साल जिस दिन मशीन खरीद रहा हो ठीक है और सर अगर मैं यहां मशीन खरीद तो यहां से 5 साल मतलब मैं अगर यहां से comparison करूँ तो 8 साल मैं present value निकाने की कोशिश करूँ इसका मतलब सर new machine पे भी overhauling expenses है जी sir, कब-कब है, जिस दिन machine खरीदोगे उचके 5th year में repair करवाना पड़ेगा, 5th year में, और 8th year में repair करवाना पड़ेगा, ठीए, आगे चानते हैं, अगे लेका, यह बेचने पर कुछ नहीं आगे हाँ, आगे लेका, यह विविलीघ दैट, देट नौ अगे हाँ, अगे अटको किछ नहीं आगे लेट, इस पनदा परशुन आगे, जो में आप से गोल्रह था, वहन recording शूट था, जो है अचे है, फिवदे मशीन पर रेप्रेस विपल सूस्ट तर शॉच्ट मैं शॉच्ट मैं शॉच्ट मैं शॉच्ट मैं calculation of NPV निकल नहीं सकता cash नसो नहीं है तो फिर decision की बेसिस पह हुगा present value of cash of प्रकी प्रीजिजिए एक दो टी एक दो टी एक दो टी परेचिंट वाली फेक्टर कितना पर्शन लेना है वेल 15 पर्शन पहला गहे है रिप्लेस अव पहला पर्लम में रिप्लेस आज रिप्लेस करते है इसमें क्या सब्ता है, amount of present value, या तो फिर decision क्या सब्ता है, replace एक सल बात, one year later, amount of present value, last क्या हो सकते है, replace two year letters, amount of present value, तेक है, तेयर हो चुकिया है, समझे, काम स्टार्ट कर रहा है, पूरा काम, पूरा काम किस बैसिस पे आउट बैसित, two, cost of news, g, one, new machine कितने किया रही है, पूरा की पड़ेगी कि हाँ पेटी, चार्ला की, तो जिस प्रेजन ट्रेजन ट्रेजन करना है, तो one divided by one point five, zero point eight six nine six, point eight six nine six, तो चार्ला, यहां गया, three, four, seven, eight four zero, या तो दो साल बाद रिप्लेस करेंगे, seven five six one, तो नहीं मशीन दो साल बाद रिप्लेस करेंगे, यहां गया, three, zero, two, four, four, six, अगर आज आप रिप्लेस कर देते, तो old machine विकेगी, लेकिन इधर नहीं विकेगी, तो यहां cell of old machine भी आना चाहिए, आज विकेगी, one, और आज existing machine कितने की विक जाएगी, असी हजारी, परके तो हम bracket लगा दू, सर, capital gain tax, पेटे tax तो कोई rate ही नहीं है, अब इधर तो सब dash है, यहां तक तो ठीक है, अब समझना और एक चाहिए, ओरर्लिंग एक्सपंसेस, और ओल्ड मशिन का ओरोलिंग एक्सपंस से कब लगेगा, और कौन सी condition में लगेगा, आज रेप्लेस करें तो नहीं लगेगा, एक साल बाद रिप्लेस करें तो नहीं लगेगा क्यों क्योंकि और रिपेर करके थोड़ी रिप्लेस कर देंगा रिपेर करोगे और फिर रिप्लेस करोगे मतलब बेचोगे जीरो में अगर मैं दो साल बाद दो साल तक चलाने का सोचूंगा दो साल बाद रिप्लेस करने का सोचूंगा, तब लगेगा खर्चा, पर खर्चा कब लगेगा, फर्स्ट यर के एंड में लगेगा, फेक्टर हमको मामने, 86, 96, आज रिप्लेस करें, तो नहीं लगेगा, एक साल बाद रिप्लेस करें, तो नहीं लगेगा, लेकिन दो साल बा 90,000 x 0.8696 यह आगे 78264 टीट अगा आगा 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 न्यू मशिन पे ओर रही एक्समेंज उसने यह कहा था कोश्चन में कि जिस दिन मशिन खरीद होगे उसके पासल बात सर्क मतलब 50 एर में लगेगा बिल बिल से कितना लग रहा विटे 50 एर है एक लाग रहा आउट लाई है सर्क लाई 50 एर कवेटर वान लाई है 1.15 एक दो टीजर पाच 0.4972 एक लाग इंटो 0.4972 तो यह आगे 49720 अगर आज रिप्लेस करें तो पास सर लेकिन एक साल बाद रिप्लेस करेंगे तो जो एक्सपेंस जाएगा वो तो छटवे साल मिलांगेगा आज रिप्लेस करेंगे तो शिक्स्त तो सर यहाँ 7 आएगा हाँ भाई हाँ लेकिन लोना सर 1 डिवाद 1.1 एक दो तीन चार पाच 4 3 2 3 3 3 7 5 तो अगर मैं एक साल बाद रिप्लेस करूं तो यहाँ खर्च आएगा एक छटवे साल में हैंगा यहां लेकिना, 4,3,2,3,0 और यहां एक लग्खा करच आएगा, 3,7,5,9,0 सर फिर आथे साल में खर्च आएगा, हाँ भई, दो एक्सपेसे से रिपेर एक 5th year में और एक 8th year में, तो सर फिर यहां 9th year में आएगा, वहां 10th year में आएगा, हाँ भई, 1,2,3,4,5,6,7,8,3,2,6,9,2,8, 4,3,6,5,3,8,4,3,2,4,7,2,8,4,3,2,4,7,2, 6,5,6,5,3,8,0,4,8,4,8,4,3,4,3,2,4,4,7,2,4,7,2,4,7,2,7,2,4,7,2,4,7,2,4,7,2,5,8,7,2,7,2,8,8,4,7,4,7,2, एक लाँ, 2,7,2,8,8,7,4,7,2,8,4,7,2,8,7,2,8,6,7,7,2,8,6,5,7,8,8,0,4,7,7,2,8,4,7,7,2, यहां कितना हैगा दो लाग क्यों बिट्टे जिस दिन खरीदोगे उससे आठ्वे साल में तो यहां तो एक साल बात खरीद रहें तो नाइंथी येर में खर्च है जाएगा 5 6 8 6 0 बात बात reinforce क्यों आठ्ट आठ्ट 80 60 84 449444 चलक प्रेजर निलिका हमें आप बहुँ आप रहे विए विए रहे विए विए लिए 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 चारलक सरे यहां स्याजर निलिका हमें रहे विए लिए आप विए 449720 छुस 6538 तर यगा 435 चलक रहे विए 435 100 3 0 2 4 4 0 plus 7 8 2 6 4 plus 3 7 5 9 0 plus 4 9 4 4 0 4 6 7 7 इसका नाम क्या है PVCO Present Value Cash-On-M हाँ भाई क्या अच्छा है अभी रिप्लेस करें एक साल बाद की दो साल बाद Sir, अभी रिप्लेस करो कम है ना 4,35,000 एक सो है लेकिन एक समस्या है सोच के बताँ ये Cash Outflow कितने साल का है 10 साल, 10 years और ये Cash Outflow का कितने साल का सोच ना बेटे आज सी किनो Sir, ये तो 11 years का हुआ हाँ क्योंकि मशीन तो 10 साल जलनी है पर एक साल बात करीद रहे तो ये 11 साल का Cash Flow है ये Cash Outflow कितने साल का है Sir, ये तो 12 साल का है तो अब ये Cash Outflow 10 साल का ये Cash Outflow 11 साल का ये Cash Outflow 12 साल का तो एक्विवेलेंट का नहीं बड़े का अलग-अलग प्रेड है ओके तो डिवाइड बाए पी वी ए ए एफ लेना पड़ेगा प्रेजन ने यहाँ कितने सी एर्स का यहाँ 10 इर्स का लेना पड़ेगा 1 डिवाइड बाए 1.10 यहाँ दिवाइड होगा 6.1446 यहां कितने एर्स के लेना पड़ेगा यहां ग्यारा सल के लेना पड़ेगा वान लिवार है 1.0 नहीं 1.0 नहीं 1.0 नहीं 1.5 है भाई 1 divided by present value factor 15% कर नहीं का नहीं एक दो तीन चार पांच छे साथ आगत नो नहीं 10 G. डिवायट होगा 5.0 1.8 लेलेते हैं 1 डिवायब 1.15 एक दो तीन चार पांच छे साहथ आगत नहीं 1011 यहां दिवायट होगा 5.233 यहां डिवाइड होगा 5.4206 कितने साल का होगे नहीं पार अब डिवाइड करने पे जुआएगा उसका नाम रहेगा इक्यूएलन अन्य पब्सज है 435100 divided 5.0188 यहां यहां phot YouTubers 86694, 447930, divided by 5.2337, 85586, approximately 466734, divided by 5.4206, और यह आगे हैं, 866, 288, अब बताओ, सबसे कम कौन सा लिख रहा है, सबसे कम आउट लो, तो क्या डिसाइट कर सकते हो, यस, क्या करें, तो लिखोगे, it is better to replace, जगा ही नहीं है, मैं यह ऊपर लिख रहा हूँ, लिखोगे, it is better to replace, two years later, क्यों? due to lower equivalent annual PVC, तो यह question था, हमारा question number 10, अच्छा question था, मैंने पहले ही आप से कहा था, कि अच्छा question, sir, और यह question बना ले क्या, तो अब इस ही के जैसा, जो question अभी किया था, इस ही के जैसा question करने जाए रहा है, question number 11, or page number 4, अगला question, इब अच्छा question, question number 11, page number 4, company Y is operating an elderly machine, पुरानी machine existing machine, that is expected to produce a net cash inflow, cash inflow आने वाला, हमारे पास पुरानी एक machine है, जिससे cash inflow आएगा 40,000 in coming years, and rupees 40,000 next year, वो rupees 2 नहीं हो, rupees rupees, मतलब 40,000 आने वाले साल में, और 40,000 next year, पर अगर अभी बेज़ दोगे, current salivist value 80,000, ओलो machine को अभी बेज़ दो, टैंशन करते हमकर 80,000 की भी आगी, लेकिन सुनों अगले साल बेज़ चोगे, तो 70,000 की भीखेगे, ठीक है, the machine can be replaced now, अभी भी रिप्लेस कर सकते है विथर नहीं मशीन, और अभी रिप्लेस करोगे तो नहीं मशीन कितने के आएगी, 1,50,000, but is much more efficient, और यह मशीन अच्छी है, and will provide a cash inflow 80,000, for 3 years, अभी नहीं मशीन खरीदेगे, तो 1,50,000,000 जाएगा, पर उस new machine से हर साल आएगा 80,80,000, एक साल बाद रिप्लेस करोगे तो भी 1,50,000 की जाएगा, पुरानी मशीन थोड़े सस्ते में भीखेगी, पर उस second year से फिर 3 साल तक आएगा, तक साल बेखने है, कमप्रीय वाय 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 रिप्लेस करना है, या एक साल बाद रिप्लेस करना है, with a clear understanding that new machine is the best of the available alternatives, that it in turn to be replaced at the optimal point, आपको चेक करना हीगा, ignore tax, तो बेचने पे कोई capital gain tax होगे रह नहीं है, cost of capital 10% लेना है और आपको region भी बताना है, चलो तो जैसे अभी question किया था वैसी question किया, इस बार क्या निकलेगा, NPV, calculation of NPV, इसबर आपके पस दो ही alternative होगे, तो यहाँ जाएगा year, यहाँ एगा present value factor, कितने बर्शन का लेना होगे, यहाँ क्या जाएगा, और यहाँ क्या जाएगा, ट्रीजन का लेटर, यहाँ प्रेजन वालू आएगा, चलो जाएगा, त्यार हो, हाँ सर, हम लोग तैयार है, चलो जाएगा, सबसे पहले क्या है रसर कॉश्ट ऑफ नी मशीन अब भी खरीद होगी तो पैसा जाएगा कि नहीं रुपे जाएगा भाई महीं नशीन एक लग के चाश़ए और यहां तो अभी खरीद होगी हाँ लेकिन वहां कब खरीद होगी एकसर बात 1 दिवादे 1.10 0.9091 1.50 तो यहां गया 136 365 न्यू मशीन खरीद होगी पर आप ओल्ड मशीन को बेचो के यहां किता है गी है यहां किता है गी है 80,000 एक साल बाद बेचे होगी 70,000 60,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 70,000 अगर में आज रिप्लेस कर देता हू business तो old machine से कुछ नहीं आएगा क्या आज रिप्लेस करें लेकिन एक साल बाद रिप्लेस कर हो तो और पयसा मिलेगा भा आपको एक साल का तो मिलेगा खमसे तो CF-85 or पर वहां तो आएगा और ओल्ड मेशिन से कितना कमाल हो गया पैसा आएगा वैसे तो मुझे क्या किया जाए अजोने यह कैसा मने गहां जातो है तो हम एका पैसा शाय। तो पैसा मेश है का जा प्राइब मुझे थ्की के ओलिए तो इसे गोने दोा कुछ जा रहे सक तो से तो कंद एब Figshe a था है चालिस दर्गे तो यहां के 3, 6, 3, 6, 4 अब क्या बचा हुआ है अब सर C FAT of new machine 1,2,3 और new machine सी कितना कमा होगी 80,000 2,48 6,600, 16,800, 16,800 x 2,4868, 16,800 x 2,4868, लेकिन वहां जो आएगा नीग मशीन से वो तो आएगा 224, 224 समझ रहे हो ना, एक साल तक तो हम ओल्डी मशीन चलाएगे, फिर नीग मशीन करें तो वो आने वाले और तीन साल तक चलेगी, तो उसमें 80 जा तो आएगा, लेकिन दूसरा, तीसरा और चोहते साल में आएगा, अब दूसरे, तीसरे और चौहते साल का चाहिए तो, वो कैसे निकलते हैं 1 divided by 1.10, एक साल नीगे, एक सालका चोट दिया, एक्वल्टो करके, दूसरा सालका एक्वल टो, एक्वल टो, एमलेस, मलेस, वे आगे 2.2608thon 2.2608, 1-8-0 8-6-4 कोई सालवेस का चक्कर ही नहीं है तो सीधा-सीधा निकल देते है NPV आ जाएगा ही सीधा-सीधा 1-9-8-9-4-4 plus 80,000 minus 150,000 1-2-8 9-4-4 6-3-6-3-7 plus 3-6-3-6-4 plus 1-8-0-8-6-4 minus 1-3-6 3-6-5 1-4-5-2-0 बस एक समस्या है यह जो NPV है यह कितने साल का है तीन साल का और यह NPV कितने years का? 4 years का तो हमको equivalent करना पड़ेगा divided by present value energy factor कितने परसन का? 10% तो यह जाएगा 2.48 6-8 तीन साल का लिया तीन साल का लिया तो जो आएगा उसका नाम के रहेगा? तीन साल का आएगागागागula www.pv. 1-2-8 9-4-4 तीन साल का। 2.48 6-8 है therefore précisus 5 1 8-5-1 1-2-4 5-0 तीन साल का भीन 16-9 और यह आगया 4, 5, 5, 8, 5 अब बता दो बैटे कौन सा अच्छा सा जिसका NPV जादा हो और जादा किसका NPV आ रहा है इसमें, अभी कर देंगे तो NPV जादा है तो बस एड़वाइस लिख लेते हैं अभी कोश्चन हमने बनाया, क्यों बर 11 हमारा खत्म होगाई अब सर और कोश्चन हो सकता है कि हाँ भई है रिप्लेश्मेंट अभी खतम नहीं होगा यह मस्मझना कि रिप्लेश्मेंट आपका खतम हो गया है कोश्चन नमबर 46 पे आओगे कोश्चन नमबर 46 पेज नमबर 18 यह बहुत अच्छा कोश्चा पेज नमबर 18 यह बहुत अच्छा कोश्चन है अगर आप करने जाओगे तो आपको बहत्री कोश्चन यह बात और याद कोश्चन नमबर 46 पेज नमबर 18 यह बहुत अच्छा पड़े लिखा अब मशीन यूजड अन प्रोड़क्शन नाइन मस्ट यू रिप्लेस अट लिश्ट एवरी 4 यह बहुत अच्छ इनकर्ड तू रन दा मशीन अक्कॉर्डिंग तू इट्स एस आउग पर्चेस प्राइस साथ हजार एक साल ही चलाएगे बस तो 16,000 रुपाय का मैंटरनेंस का खर्चा है और 32,000 का बेज़ दोगे अगर से दो साल चलाएगे तो 18,000 रुपाय पहले साल 16,000 मैंटरनेंस लगेगा फिर 18,000 भी लगेगा रिपेर भी लगेगा तो रिपेर अंड मैंटरनेंस एक साथ लिग देएगा और फिर दो साल बाद बेज दोगे अगर हम 3 साल तक रखेगे तो 1st year में रिपेर अंड मैंटरनेंस का 16,000 इंसरुद यर में 22,000 थर्ड यर में 28 फे 16 और इस तरह अगर मालो आपको हर साल रिप् फोर्थ येर में 36,000 और फिर 8,000 का बिक्येगा आगे वहाँ पढ़ता हूँ फिर मैं डिस्कूस कर रहा हूँ future replacement will be with identical machine with same cost revenue is unaffected by the age of the machine ignoring inflation and taxes मतलब जो भी है cash outlaw के basis पे decision लेना है कोई inflation का चक्कर नहीं है कोई tax का नहीं है just mind the optimal replacement cycle present value factor दे रहा है इसका है सर्फ एक्चुली है क्या है क्या है इसके हम लोग car वर खरीदे तो अब हम यह decide करना चाहते है car हर 1 साल में जिसरे आज कार खरीद लिया है एक साल चलाता हूँ और फिर बेज़ दिया करूँगा फिर नहीं है या तो यह decision say यआ यह decision लेता हूँ आज करीड लेता हूँ कम से कम 2 से चलुँँगा, फिर replace कर दूँँगा, नहीं ज़नमा, और नहीं जो आई ञुंचोंगया तो अब हमें हुम यह decision लेना है इस question मेnh your application खरीडे might है," तो हम और हमें यहसे करेंगा है. कोशचर जिए है कि एक ही कारि है आज खरीद ले तो हर साल रेप्लेस कर दे कि हर दो साल में हमको इस पर और पुरा की पूरा present value of cash off थो के decision pool का तो अ अब लिखने जारा है calculation of present value of cash off present value of cash off एक दो तीन चार यहां क्या एगा प्रिजन्ट वैलिफेक्ट कितने बशुदी सबसे फिर पीन पॉप्शन और यहां आएगा एमाउंट प्रिजन्ट वैलिफेक्ट है ओए प्रिजन्ट वैलिफेक्ट है फ्रेडार में500 वैलिफेक्ट फ्रिजन्ट वैलिफेक्ट प्रिज बटएंट वैलिफेक्ट replace each year हर साल एप्रेश करे replace every two years हर दो साल मेप्रेश करे replace in every three years हर दो साल में replace करे यह replace in every हर चार्चाल साल में replace करे ठीक है तो यह तो यह व्यूचल एक्सविशन प्रप्विल है जिसमें equivalent PVCO सबसे कमाएगा उसका हम accept करने है यार हो आशार हम तर यार हो चुके है चलो जी सबसे पहला है सबसे पहला है cost of machine token to arch कितना प्रड़ा है cost 60,000 60,000 60,000 सबसे हर जगह सबसे हां मैं आप से यह बहुत हूं चाहे आपको एक साल बाद एक साल में replace करना पढ़ा पर आपने कार्ड चलाया है कितना आ रहा है 32,000 32,000 16,000 16,000 16,000 into .8696 तो आगे 139 149 अगर दो साल में replace करो तो पहले साल रपेर को करवाना ही पड़ेगा नहीं वो तो इसमें भी आएगा यह वह duplicate कंच तो आप इस साल रपेर को आएगा दो सालбы करो तो भी आ делать इस साल in one year में करवाना ही पड़ेगा क्युक्थ बीक्यक्क ठींगा फर्स्ट एर में तो खर्चा लगेगा ही लगेगा ओके और फर्स्ट एर का खर्चा सिर्क और सिर्क मैंटनेंस करें ठीक सर्थ सेकेंड एर में सेकेंड एर का फ्रेक्टर कितना है भाई कॉइंट सेवन फइफ सिक्स वाई यहां नहीं आएगा सर नहीं कार खरी देंगे तो आएगा ना फितो हम एक्वियलेंट कर रहा है अगर मैं एक साल में ही रिप्लेस कर देता हूं तो यहां खर्च नहीं आएगा लेकिन दो साल चलांगा तो दूसरे साल आएगा है भी रिपेर रहें मेंटनेंस का। कितना है तरड यर का खर्चर रिपैर अंद धिता है। तरड यर का खर्चर रिपैर और में तो लगेगा निया अगर रिपलेस करती तो यहां भी ने लगेखा। लेकिन वहाँ तो लागेगा 3rd year का गड़ी चलाओ गड़ी तो 28 था हो जरी 184 बंजीर 184 बंजीर 4th year 4th year का factor 5718 यह तो तब ही होगा जब आप 4 साल में रिप्लेस करने मालें कितना है 36,000 यह तक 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 हो गया अब इसके बाद गई है इसके बाद बता हो एक साल चलाओ और एक साल में बेचे गई तो पैसा दी तो आएंगा इसके बाद इसके बाद आएंगा 32,000 का बेज देंगे वहां से 24,000 के बेचा है मैं दू साल बाद बेचेंगे तो कार्टोर होड़ी सस्ती भी केगी या तो 18 146 अगर तीन साल बाद बेचेंगे तो तो और भी सस्ती भी केगी 16,000 के 1052 सर अगर हम चार साल बाद बेचेंगे तो तो फिर और भी सस्ती चेक करूँ कितने का 8,000 के लिए 45 5 सकतर बेचेंगे 60,000 1 plus 13914, minus 27827, 4608, 60,000 plus 13914, plus 16634, minus 1814672, 402, 60,000 plus 13914, plus 16634, plus 18410, minus 10520, 9843, last 60,000 plus 13914, plus 16634, plus 18410, plus 20585, minus 4574, 124969, यह क्या आगे है भाई, PVCO, पर यह एक साल का कैश्व है, यह दो साल का, यह तीन साल का, यह चार साल का, तो एक्विएलेंट करना पड़ेगा, लाए, तो एक साल का, यह दो साल का, यह बाई तो पैली साल का लेगें, और यहां दिवाइड होगा 2.2832 प्स 0.571 और यहां दिवाइड होगा 2.853 तो तो फिल आंसर आजाएगा एक्योलेंट अन्वल P V C O 46087 divided by 0.8696 तो यहां गेगा 52998 72402 divided by 1.6257 नहां गेड जिल आंसर ऐहां दिवाइड 5 3, 6 lily, 98438, divided 2.283, 43118, 0.24969, divided 2.825, we have 43772, बता बिटे किस में कम दिखाई दे रहा, यह सबसे करें, आंसर आ सकता है, यहां आंसर रिख लेते, आप्टिमा, आप्टिमाम, डिप्लेश्मेंट, यहां आप्टिमाम, दे राइंसर इवेलंट, यह decision हो जाए रहा है तो यह question था replacement का जो हमने प्राया है तो replacement का question और अभी कर रहे हैं question number 4-5 पिछली class में भी replacement चला था इस class में भी replacement ही होगा question number 45 प्या जाए है यह भी आप दे प्राक्टिशन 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 है question number 45 page number 17 प्राक्टिशन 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 इस बार रिप्लेस्मेंट कर सकते तो बहुत दो अल्टेनेटिव है पहला अल्टेनेटिव तो इंकर एडिशनल कॉस्ट रूपीश 10 लैक्ट आपना और 10 लाक रुपय लगाई है तो वो कैपिटलाइज हो जाएगा ठीक है 10 लाक रुपय लगाई है किसलिए अपग्रेट कर पहले बुक वैल्यू जीरो थी अब 10 लाक अब वो कैपिटलाइज हो जाएगा एक्स पैडिशर तो उस पर हमको डेप्रेशेशन चार्ज करना पड़ेंगा हम देख लेंगा दूसरा अल्टेनेटिव है कि ओल्ड मेशन को हटाई ही दो भाई आप नीव मेशन खरी लिएज इंस्टॉलेशन कोश्ट आएगा पचास मतलब 20 लाक पचास मतलब 20 लाक पचास चीज तो बोथ अब वो प्रपोस्ट लाइफ है पास सालिवर्स वैल्ली दूलू कही नीद है लिखा दी एक्सपेक्टेड आफ्टर टेक्स प्रॉफिट अंडरलाइज करोगे आफ्टर टे ठीक प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्र to advise the company as to which alternative is to be adopted सर तीनो alternative एक साथ बनाए कि हम दोनो alternative मतलब या तो old machine को अप्ग्रेड करेंगे या को रिप्लेस करेंगे एक साथ ही करेंगे NPV ने का नहीं के कोशिश करेंगे increment calculation of increment अब की बार हमारे पास दो alternatives है incremental NPV नहीं NPV नहीं का नहीं incremental approach है ठीक है एक तो बिटे यहां आएगा year यहां तर present value factor चेक करो बुक में दिया होना चाहिए मंद्रा बार्षन है यहां फैक्टर नहीं दे रखा अप्ग्रेट और दूसरा रिप्लेस रिप्लेस लिग दूँ चलेगा अप्ग्रेट और रिप्लेस हां जाए रिप्लेस अप्ग्रेट टेक्थ टैयार हूं uh सबसे पहला आजाएगा यहां आए कि कि कैसा और यहां तो निउ मशीन नहीं खरीदोगे पर खर्च आएगा अब ग्रेट करने दखा और यहां तो निउ मशीन अब्ग्रेटेट मशीन और नूवमशीन यह जदा अच्छा अब्ग्रेटेट इसा अब्ग्रेट। आज को क्या बोलो कि वन फैक्टर अब ग्रेड़िट में कितने का खर्च आएगो दस लाक रुट इसका प्रेड़ेंट वैली ही इसलाग और रिप्लेस करोगे तो बीस लाक की मशियन और इंस्टॉलेशन कोष्ट बीस लाक कचास रहें ठीट यहां तो हम ओल्ड मशिन को अप्ग्रेड कर रहा है पर यहां तो बेच होगे यहां चाहिएगा माइनस सेल ओफ ओल्ड आज वन यहां नहीं आएगा यहां आएगा इसके लिए मैं यहां दिखा रहूं कैसे आएगा कितने मैं दिख चोगे सेल कांस्टॉइशन सर्फ रुक्ती थाउशन कोई विए प्चापिटल कें टेक्स है क्या माइनस कापिटल कें टेक्स पचास वर में बेचोगे बुक वैल्यू जीरो हो चुकी है और टेक्स का रेट्च अली जी कितना आ रहा है विट्ट्ट् और टेक्स का रेट्ट्, टेक्स का रेट्ट् रेट्ट्- वोड़ी बाउशन यहां से माइनस कितना हो जाएगा ट्वेंटी थाउशन तो बच्चेगा 30,000 30,000 30,000 30,000 30,000 30,000 30,000 30,000 30,000 बस और आउट्रू में पुछलि पक्रिक है कि आएगी और दीस लाग पच्छासर माइनस की सब्सक्राइए ठीक है जी ये तो हो गया अब लिखोगे बी और जिसको में नाम देंगा इनक्रीमेंटल कैश इन्टो में सबसे पहले आएगा सबसे पहले क्या यहीं आएगा इनक्रीमेंटल सी एफ एप इसके लिए तो वर्किंग नॉट बनाना ही पड़ेगा वर्किंग नंबर टू यह वन में आएगा अब दोनों ही मशिन का पैट दे रख प्रॉफिट अप्र टैक्स क्या करना है तोचते हैं अब अग्रेड है तोचते हैं सुन्ना ध्यांस ओल्ड मशीन ओल्ड मशीन ही चलता तो उस पर डप्रेशेशन लगता यह नहीं क्यों क्योंकि उसका बॉक्ट वैल्यू जी हो गए अगर अगर आप अपग्रेड करते हो तो वह जो पैट दिया है उसमें डेप्रेशेशन आट करना पड़ेगा जी सर तो मैं ऐसा कर लेता हूं एक साथी अपग्रेड़ीड मशीन एंड ने मशीन तो इसको ना मैं कोशिश करता हूं टेबल दो लनाने के ओकी सर तो पहला कॉलम तो हम ले लेते है यह वान टू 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 पाफ तो चलके अलग-अलग इसा जी है ओकी सर आगे लिखते हैं CFAT of old old ठीक है cfat of old मतलब पैट ही होगा और फिर क्या है पैट of अफग्रेड़ीड नहीं एक ही मशीन आपायो आपए दाशीच अफग्रेड़ीड इसमें क्यार्ट करोगे डप्रेशेशन अप्ग्रेड़ेड मशिन के डप्रेशेशन तो यहां जो अरे हुआएगा CFAT और अप्ग्रेड़ेड मशिन और फिर यहां लिखेंगे इनक्रिमेंटर CFAT समझा रहा हूं कैसे आँए समझाता हूं एकश्चिस्टिक मशिन का पैट दिया हूँ पहले साल का प्रोफिट आफ्टर टेक्स बिटेस में डेप्रेशिशन एड करूंगा न तो भी पाच लाकी आएगा तो में डेप्रेशिशन एग्जिस्टिंग मशीन पर होगा नहीं जीरो होगा इस वज़े से अब यहां 5,40,000 5,80,000 6,40,000 6,60,000 5,90,000 6,10,000 6,50,000 अब डेप्रेशिशन निकालना है मचीशन यह बात जो खोकी वो कौन सी मशीन की होए यह होए अब ग्रेटिव मशीन तो डेप्रेशिशन लगाना SLM मेथट से तो 10,00,000 की मशीन है डिवाइड बाइड वाइफाइफ हर साल का डेप्रेशिशन की पना हैगा 2,00,000 सलीं सब्सक्राइब अब इन्न नहीं को जोड देटेगा पैक प्लाइफासित धरिंस CHFCT होता तो 5,00,000 सर्याहा जां यहाँ हईगा 70,000 की 5,00,000 अब जोल के शविकर दो अब मुझे क्या कर रहा है, अब निकालना, incremental मालम है आपको, CFIT of new machine या upgraded machine minus CFIT of old machine, साढ़े साथ लाग, 2,50,000, 7,90,000 minus 5,40,000, ये भी 2,50,000, 8,10,000 minus 5,80,000, 2,30,000, ये सि एक मशिन कर रहा है, अब ग्रेड कर, लाग, 2,30,000, ये लाग, 2,40,000, ये सि एक मशिन कर रहा है, अब लाग, 2,30,000, ये लाग, लाग, 2,40,000, ये सि एक मुझे कर रहा है, अब लाग, 2,50,000, सेकेंड येर का भी 2,500,000 थर्ड येर का भी 2,300,000 फिर 2,300,000 और फिर 2,400,000 सर फैक्टर भी ले ले क्या चलो फैक्टर भी ले ले से फैक्टर दिया हुआ है कोस्टिन ना हुए ले ले ला है 0.870, 0.756, 0.658, 0.572, 0.497, अभी भी किसका बाकी है, ये किसका निकला था अब ग्रियो टिटका, अब किसका निकालना, अब निकालना नियू मशिन का, तो ये तो ये रहेगा, CFAT of old machine, इसको फोड़ा सा ही होच को, old, अब क्या लिख होगे, पैट, किसका नियू, फिर क्या जाएगा, डेप्रेशिशन, और पैट of डेप्रेशिशन is equal to CFAT of new, और फिर क्या जाएगा, incremental CRT, अब ये जो बात हो रही है, वो किसके हो रही है, means, अगर हम machine नहीं replace कर देते, तो, दूसर इसका पैट दिया होगा, छे लक, छे लक, 6,40,000, 6,90,000, 7,40,000 and 8,000, machine कितने कि है, 20,50,000 divided by 5, 10,000, 4,10,000, 4,10,000, 4,10,000, machine, 4,10,000, and 4,10,000, 10,10,000, 6,40,000 plus 4,10,000, 10,50,000, 6,90,000 plus 4,10,000, 11,00, 7,40,000 plus 4,10,000, 11,50,000, and 4,10,000 plus 8,12,10,000, अभी 10,00, 10,00, 10,00, 10,00, 10,00, 10,00, 10,00, minus 5, 10,00, यह भी आगे 5, 10,00, 11,00, minus 5, 8,30,000, यह आगे 5,20,000, 11,50,000 minus 3,60,000, 5,30,000, 12,10,000 minus 6,60,000, 5,10,000, 5,10,000, 5,10,000, 5,20,000, 5,20,000, 5000, 10,00, 5000, 25 30 5 ले बस फैक्टर से मुल्टिप्लाइ कर दें तो लाख सत्रह जार पास्ट 1,089,000 151 340 131 560 119 280 443 7 00 385 560 342 160 303 160 and last 273 3550 तो अभ इन प्रिजेंट बैली कुछ जो हो ले तो 217,500 प्लस 189,000 प्लस 151,340 प्लस 131,560 प्लस 119,280 तो ये आगे 808,68 453,100,380,440,440,370,170,% 65,560 158,560 यह आ गया इसको बोलते हम A इसको बोलते प्रोटलोग B तो NP भी आ जाता है B माइनस A यह तो बिटे नेगेटिव आ गया 191320 और यह भी नेगेटिव है 2070 अब जबकि दोनों ही नेगेटिव है तो क्या करना चाहिए ना तो हमको अपडेट करना चाहिए अफग्रेट करना चाहिए मेशिन को ना तो न्यू मेशिन देखर देना चाहिए यह मतलब हमको as it is, ही छोड़ देना चाहिए। आजर केगा, it is better to continue with existing machine. विकॉस इन, बोथ आइटरिनेटिव्स अच्छा कॉश्यन था, रिप्लेश्मेंट का अच्छा कॉश्यन था. सर्स, अब रिप्लेश्मेंट कुछ और बच्छा है, क्या मेरे ख्यान से बात खतम हो चुकी है, यह रिप्लेश्मेंट है। एक क्वेश्चन साथ नया एड़ हुआ प्रक्ष्मेंट, यह बार मैं आपको पढ़ा देता हूं कर ज्यादा दिखत नहीं। हाँ, यह कोश्चन नमबर 55, मैं होमवर्क देने जा रहा हूं लेकिन एक बार जीट कर देता हूं ताकि आपको समझा दूँगे, कोश्चन बड़ा दिख रहा, पता नहीं क्या है क्या नहीं। लिखा, TFS is an authorized service center of reputed domestic air conditioners, manufacturing company, all compliance or service related matter of air AC are attended by the service center team, the service center employ a large number of TK, mechanic है, each of whom is provided with a motorbike to attend the compliance, ठीक, each mechanic travel approximately 40,000 km per annum, TFS decides to continue its present way policy of always buying a new bike, सवाल इतना है कि हमको नया बाइक खरीदना पड़ता है, new bike हम खरीदते हैं, पर अभी जो policy है हम हर 3-3 साल में बाइक रिप्लेस करते हैं, हम लोगों को यह डिसाइड करना है कि यह optimal है कि नहीं है, इसका मतलब, याद है optimal replacement cycle करके हमने एक question किया था, हाँ sir, हर साल car change करना चाहिए, कि हर 2-2 साल में change, वह ही वाला question है, बस, कहानी दे रख, तो वह ही बोल रहा है कि हमें, either one year or two year would be better option than present three years, हर साल bike change replace कर देना चाहिए, कि हर 2-2 साल में replace करना चाहिए, कि हर 3-3 साल में replace करना चाहिए, पर्चेस तो करना ही पड़ेगा, तो 55,000 का resell price दे रख, अगर एक साल में बेचुगे तो 35 का भी केगा, अगर दू साल बात चला कर बेचुगे तो 21 का, और road taxes and petrol repair maintenance expenses वगिरह धिया हुआ है, cost of capital 10% यह question आप से बनेगा 100% और कौन सा question है sir, इसके जैसा कौन सा question था, यह बता question number 46, page number 80, तो जब भी 55 बनाने जाओगे, आपके पास question number 46, होना चाहिए, तो 46 में जो question बनाया था, 46 वैसे ही वाला question है 55, तो 55 के लिए homework है, page number 22, तो अब हमारा replacement खतम हो गया, तो अभी कौन-कौन सी classes हो चुकी है, हमारी basic हो चुकी है, replacement decision हो गया है, अब हम आगे बढ़ने जा रहे हैं, और अगली class ही हम करने वाले है, risk and uncertainty in capital, बस risk and uncertainty बच्छा हो ए, sensitivity बच्छा हो ए और inflation बच्छा हो, capital risk बच्छा हो, तीम topic बच्छा हो, thank you